जय माता दी गाइस, कैसी हमारी यूट्यूब फैमिली? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे, अपनी ज़िंदगी में मस्त होंगे। तो जैसे कि दिन है आज फ्राइडे, तारीख है सोलह और आज ना हमारा फास्ट भी रहता है और आज ना रात से इतना मौसम ख़राब है, पूरी रात बारिश हुई है, लेकिन बच्चों को तो पहले स्कूल था। पहले हमको ये नहीं पता था कि मैसेज आ जाएगा और बच्चों की छुट्टी हो जाएगी। हमने ना इन लोगों के लिए ना नाश्ता है और लंच वगैरह सब बना दिया था, पैक भी कर दिया था, लेकिन बाद में ना स्कूल से मैसेज आ गया कि बच्चों की छुट्टी हो गई है। तो इसके बाद आराम से हम माता रानी की पूजा पाठ करने के बाद, और ये टाइम अब हो रहा है साढ़े दस या ग्यारह बज रहे होंगे, तो हमने सोचा एक हफ्ते के लिए ना दाल चावल अच्छे से बीन करके साफ़ करके रख लेते हैं। तो मतलब हड़बड़ी में कभी भी आपको रात को बनाना है कभी भी, तो हड़बड़ी नहीं होती कि कैसे क्या बीने, कभी लाइट है कभी नहीं है, और कभी-कभी होता है इन्वर्टर की लाइट भी स्लो रहती है। तो यहाँ पर हमने चावल बीन लिया है और थोड़ी-थोड़ी डिब्बों में कुछ सामान भी निकल आया था, तो हम सोच रहे हैं अभी निकलेगी धूप। और ऐसे होता है ना, बारिश के बाद वाली जो धूप निकलती है ना तो बहुत ही तेज़ निकलती है, तो वो सामान अभी हम धूप में डाल देंगे। और आज अपनी आज कहानी बताएं आप लोगों से, हम ना morning walk में डेली तो जाते ही जाते हैं, लेकिन आज ना मॉर्निंग से ही बारिश जैसे रात से ही हो रही थी, तो हमने सोचा आज नहीं जाएंगे। लेकिन हमने फिर सोचा कि मालिन भी नहीं आएगी और लाल फूल हमको कहाँ से मिलेंगे, तो हमने <laughs> लिया छाता और निकल पड़े। और जैसे ही पार्क में गए ना, जहाँ दीदी जी का मकान है, वहीं दो तीन गुड़हल के फूल पेड़ हैं, तो हम सोचे वहीं से फूल ले आएंगे। लेकिन उन रास्तों में ना इतना पानी था, और जब पानी से हम हिल गए ना तो घुटनों के ऊपर हमारे पानी, मतलब छप्पर छप्पर ऐसे चल रहे थे। और फ़ोन नहीं ले गए थे, नहीं वाकई वीडियो हम बना लेते। लेकिन जितने कुत्ते उस गाड़ी के नीचे बैठे हुए थे ना, सब भौंकना शुरू कर दिए, तो हमें इतना डर लगा, मतलब डरे नहीं हैं, फिर भी अपने माता रानी का नाम लेते रहे। हमने कहा माता रानी बचा लेना, तो सच में माता रानी ने बचा लिया है। चार पांच गुड़हल के फूल फटाफट लिए। अब बारिश हो रही थी, कोई बाहर दिख भी नहीं रहा था, और जैसे ही आए वैसे ही बाथरूम के अंदर गए, तुरंत नहाए। और देखिए चावल में ना कितना कचरा निकला है, गेहूं है, छोटे-छोटे धान हैं, तो इसीलिए बीन करके रखने से अच्छा रहता है। अब यहाँ पर हम दाल चावल दोनों भिगो करके रख देंगे। अब चल रहे हैं छत में और देखते हैं बाहर का नज़ारा क्या है। तो अपनी कहानी आप लोगों से बता दिए कि आज हमारे साथ ऐसा क्या हुआ। तो ये देखिए कुछ सामान ना हम स्टोर में ही पूरा सामान वैसे रखते हैं, जो ज़रूरत की चीज़ें रहती वही किचन में रखते हैं, क्योंकि होता है ना खाना बनाते समय पता नहीं जूठे हाथ रहते हैं क्या कैसे, और हम लोग डिब्बे टच कर लेते हैं। तो कुछ ना हमारी ऐसी शुरू से ही सब मतलब चीज़ों पे हमने ध्यान दिया है, और अपनी सासू माँ दादी लोगों से सब सीखा है कि जूठे हाथ अगर डिब्बों में लगा दो तो सब कुछ जूठा हो जाता है।
इसीलिए हम सब कुछ पूरा सामान ना स्टोर में रखते हैं, ज़रूरत वाला सामान ही किचन में रखते हैं, क्योंकि पूजा पाठ में हमेशा लगता रहता है तो यहाँ हम डाल देते हैं और थोड़ी थोड़ी धूप निकली है हल्की फुल्की वाली, ज़्यादा तेज़ धूप नहीं है। तो यहाँ पर थोड़ी सफ़ाई भी कर दिए हैं, अब कुछ तो पेपर में डाल देते हैं, कुछ ऐसे डाल देंगे। और छोटे छोटे कीड़े लग गए हैं, लेकिन इसमें ना अगर छोटे कीड़े लग गए हैं और ये तेज़ वाली धूप में डाल दो ना सामान तो बहुत ही जल्दी कीड़े मर जाते हैं। तो इतनी तेज़ धूप लग रही थी और वैसे भी ना कपड़े वगैरह भी डाल दिए हैं। मौसम तो दो तीन दिन से ख़राब है, लेकिन थोड़ी थोड़ी धूप निकलती है, आती है, जाती है। तो अच्छा लगता है कि अगर मौसम सही रहता है और इस तरह का सामान डाल दो। और हमारी बहनों ने ना कमेंट किया था कि दीदी आपके कितने बच्चे हैं बताइए। तो सच बताएँ ना, कई बार तो आप लोगों से बता दिए हैं कि हमारे कितने बच्चे हैं। वैसे तो इस समय घर में तीन बच्चे हैं, लेकिन दो हमारे हैं और एक मीना का है, गोविंद मीना के हैं। वैसे ना हम अपने आप को ना जगत माता समझते हैं, जितने भी जगत में बच्चे हैं सब हमारे ही हमारे हैं। तो आप लोग कुछ भी समझिए और ज़्यादातर कमेंट ऐसे ही आते रहते, दीदी आपके देवर क्या करते हैं, आपके देवर कहाँ रहते हैं। तो गाइस कहाँ तक बता सकते हैं, ब्लॉगिंग तो हम करते हैं ना, हमेशा हम किसी को नहीं दिखा सकते। और हमारी बेवकूफ़ी है कि हम शुरू शुरू में जब यूट्यूब में आए तो पूरी फैमिली को दिखा दी, हम ना दिखाते तो कोई हमसे पूछताछ थोड़ी करता, यही कह देते कि सब लोग हैं या गांव में रहते हैं। लेकिन हमें ना झूठ बोलना अच्छा नहीं लगता, पूरी सच्चाई हमेशा अपनी बता दिए हैं, इतने इतने लोग हम लोग रहते हैं। आप लोगों ने शुरू शुरू में हमारी बहनों ने कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि दीदी अपना पूरे मकान का होम टूर कराइए। वैसे हम अच्छा नहीं समझते थे, कोई ज़रूरी नहीं है, हम लोगों का मकान क्या है, ये तो माँ का भवन है। तो हमने दाल में ना हल्दी की मात्रा थोड़ी ज़्यादा कर दी है, क्योंकि इस सीज़न में अगर फीवर आ रहा है तो आप हल्दी डाल करके बच्चों को दूध में दीजिए और हल्दी दाल में भी खिलाइए, सब्जी में भी बनाइए, मतलब ज़्यादातर हल्दी की मात्रा ज़्यादा कर दीजिए। तो आपकी दीदी को ना जो भी थोड़ी बहुत समझ में आता है आप लोगों के साथ हम शेयर करते रहते हैं। और वैसे भी देखिए पूरी फैमिली से आप लोगों से मिलवाते रहते हैं। तो यहाँ पर दाल चावल जो भी बिखरा हुआ था ना उसको सब ऐसे झाड़ू लगा करके साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि आपकी दीदी की ना कुछ ऐसी आदत है कि थोड़ी सी पैरों में अगर चुभ गया ज़रा सा तो ऐसे लगता है कि तुरंत झाड़ू लगाओ, तुरंत पोंछा लगाओ। तो कुछ ये सब शुरू से ही हमको अच्छा भी लगता है। तो अपनी बहनों से यही कहेंगे कि आप लोग ना ऐसे कमेंट करने से पहले सोच लिया करिए कि ऐसा करें कि ना करें। वैसे भी आप लोगों का कमेंट करना ठीक है, लेकिन हमेशा कोई ज़रूरी नहीं है कि सबको हम ब्लॉगिंग में लाते रहें और हमेशा दिखाते रहें। तो यहाँ बच्चों के ना ड्रेस वगैरह भी भिगो देते हैं और आप लोगों से थोड़ी बातें भी कर रहे थे, लेकिन जब बातें कर रहे थे ना तो वॉइस इस बार ना हम ही को लग रहा है कि आप लोगों को भी लग रहा है कि कुछ महीने ना जल्दी जल्दी आ जा रहे हैं। और देखिए छब्बीस तारीख से ना माता रानी की नवरात्रि भी आ गई तो अभी ना नवरात्रि की भी हम लोगों को तैयारियाँ करना होगा। वैसे भी ना जितने एक्स्ट्रा काम है ना तो कर लो, जैसे कि साफ़ सफाई है, क्योंकि नौ दिन ना माता रानी के भजन कीर्तन पूजा पाठ में तो कितना अच्छा लगता है।
तो दिए दाल वगैरह, लेकिन धूप अभी तक थी, धूप बिल्कुल ही चली गई, इसीलिए ना यहाँ किचन में विंडो खोल करके आराम से बैठ करके देख रहे हैं। उधर दाल चावल भी पक रहा है। हम सोच रहे हैं जैसे ही थोड़ी से मतलब ऐसा होगा कि बारिश होने वाली, वैसे ही तुरंत जाएंगे और सब डिब्बों में रख लेंगे। इसीलिए ना इन महीनों में ना बहुत ही सामान मतलब थोड़ी थोड़ी कीड़े भी लग जाते हैं। और ये जो धूप थोड़ी सी निकलती है ना तो बहुत तेज़ वाली धूप रहती है, लेकिन देखना बहुत पड़ता है। अगर आप कोई सामान डाल दोगे ना तो बार बार अंदर बाहर झाँक ताक करना पड़ता है। और इस बार इतनी बारिश हो गई, लेकिन अभी भी ना गर्मी जाने का नाम नहीं ले रही है। तो जल्दी और भी जो एक्स्ट्रा काम है जल्दी कर लेते हैं, इसके बाद जा रहे हैं तुरंत रख लेंगे। हमको लगता है ना बिल्कुल धूप नहीं है। अभी ना आप लोगों को बैक कैमरे से दिखा रहे हैं।
अब टाइम साढ़े तीन बज रहे हैं, तो इधर हमने दूध रख दिया है गर्म होने के लिए और इसमें हम बनाएंगे खीर। और इधर अभी दाल चावल भी पक करके तैयार हो गया है। तो अभी तक हमने बच्चों को दाल चावल नहीं खिलाया था, क्योंकि जो लंच स्कूल के लिए पैक किए थे वो भी खाएं और फल वल दे दिए थे तो सब खाते पीते ना जूस वगैरह सब पी लिए थे। तो यहाँ पर हमने जीरा और हींग डाल करके दाल फ्राई कर दिया। और मौसम देखिए थोड़ी थोड़ी ना बारिश भी होने लगी थी, तो जो सामान ऊपर डाले थे ना फटाफट ले आए हैं। और देखिए आज ही स्कूल नहीं गए ना तो जो हरी सब्जियां बना करके देते हैं ना तो बिल्कुल नहीं खाते हैं। वैसे भी ना जब पेरेंट्स मीटिंग में जाते हैं ना तो टीचर लोगों से बोल के आए हैं कि इन लोगों को पूरा मतलब टिफ़िन फिनिश करके ही भेजा करिए, तो अच्छा है। जब स्कूल से आते हैं ना तो पूरा टिफ़िन फिनिश करके कोई हरी सब्जियां नहीं बचा करके लाते हैं। और जब घर में रहते ना तो हरी सब्जी खाने में ना इतने नखरे करते हैं। तो अब तैयार हो करके आ गए हैं माता रानी के भवन में और कर लेते हैं वैभव लक्ष्मी माता की पूजा। तो यहाँ पर हमने पूजा की पूरी तैयारियाँ कर लिया था और देख लिया ना लाल फूल, जिन लाल फूलों में इतना सुबह सुबह से हंगा हंगामे हो गए थे। तो बैठ कर के आराम से पूजा पाठ करते हैं। और आप आप लोगों को ना कभी हम माता रानी की कथा नहीं सुनाए हैं। अगर हमारी बहनें आप लोग कमेंट करिएगा तो कभी ना कभी कथा सुनाएंगे। वैसे भी कथा की पुस्तक मिलती है, देख सकते हैं। पूजा करते समय बगल से रख करके ना तो वो भी पूजा करने चाहिए। अब पूजा करने के बाद हम लोग निकलेंगे मंदिर के लिए, क्योंकि टाइम भी हो रहा था और मीना भी तैयार खड़ी हैं और बच्चों को ना कोचिंग भेज दिए हैं। अब निकल रहे हैं, प्रसाद वगैरह सब ले लिए हैं, तो मिलते हैं माँ के भवन में। तो देख सकते हैं माता रानी ना हमारी ग्रीन ग्रीन लहंगा चुनरी पहन करके सज संवर के बैठी हुई हैं। गुड़हल के फूल भी चढ़े हुए हैं, तो आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। और थोड़ी से भजन तो हो जाते हैं, वैसे भी हम यहाँ आते आते लेट हो जाते हैं।
और अपनी बहनों से हमको बहुत ही डांट मिलती है कि शोभा तुम इतना क्यों लेट हो जाती हो? तो हम यही कहते हैं कि माँ ने हमको घर गृहस्थी में इतना फंसा रखा है, जैसे माँ ने दिया है वैसे हम फंसे हैं। तो दिया हुआ तो सब कुछ माँ का ही है ना। तो जब माँ हमको यहाँ भेजती है तभी तो हम आएँगे, इससे पहले हम कहाँ आ सकते हैं?
भोग लगाओ मेरी मैया।
तो आप लोग भी थोड़ी सी सुनिए माँ का भोग लगाना।
दुर्योधन घर में त्याग ओ दुर्योधन घर में त्याग साग विदुर घर खाओ मेरी मैया। साग भोग लगाओ मेरी मैया। जो कोई से अमृत को पावे, जो कोई से अमृत को पावे, सो ही अमर हो।
भोग लगने के बाद, आरती होने के बाद ना नारायण का पाठ हम लोग ऐसे करते हैं पाँच दस मिनट तक। इसके बाद ओम नमः शिवाय भी भोले बाबा के पास बैठ करके प्रार्थना करते हैं। तो थोड़ी सी नारायण का पाठ आप लोग भी सुन लीजिए।
वासुदेवा नाथ नारायण वासुदेवा नाथ नारायण वासुदेवा।
अब शाम को साढ़े सात बज रहे हैं और ये भी आ गए हैं ऑफिस से, तो इनके लिए हमने चाय पकने के लिए रख दिया है और भिंडी निकाल करके धुल करके रख देते हैं, क्योंकि जो खीर का प्रसाद रहता है ना, उसको हम खा करके मंदिर नहीं जाते हैं। मंदिर से जब आ जाते हैं तभी प्रसाद खाते हैं। तो जब तक हम प्रसाद खाएँगे, बच्चों को भी देंगे और बच्चे भी सब कोचिंग से आ गए हैं, तब तक ये भिंडियों का पानी भी निकल जाएगा, क्योंकि भिंडी का पानी अगर निकल जाता है तभी आप सब्ज़ी बनाओ तो सब्ज़ी अच्छी बनती है, और ना भिंडी में पानी रहता है ना तो सब्ज़ी अच्छी नहीं बनती। इस ब्लॉग का एंड भी करेंगे। जय माता दी गाइस।